हेलो फ्रेंड्स, Mai Jyoti हूँ और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम MPSC 7 की बुक का 11 चैप्टर पढ़ेंगे। टेंथ चैप्टर आपका जो है मैंने कंप्लीट कर दिया था। आज हम क्षेत्रीय आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की अपनी ये वीडियो। आज हम जानेंगे कि जो क्षेत्रीय आंदोलन है इसका क्या अर्थ है। तो क्षेत्रीय आंदोलन क्या होता है? इसके तहत किसी खास क्षेत्र के निवासी अपने आप को देश के अन्य लोगों से श्रेष्ठ समझते हैं और अपने आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक तथा shetriyata को प्राथमिकता प्रदान करने के लिए किया जाने वाला काम आता है। तो क्षेत्रीय आंदोलन का क्या अर्थ है? क्षेत्रीय आंदोलन का मतलब होता है कि कुछ ऐसे लोग या किसी ऐसे क्षेत्र के निवासी जो खुद को, जो अपने आप को, जो अन्य लोग हैं देश के, उन लोगों से श्रेष्ठ समझते हैं। इसके अलावा जो अपनी आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक, जो सांस्कृतिक स्थिति है और जो अपनी shetriyata है उसको प्राथमिकता प्रदान करने के लिए जो काम करते हैं, मतलब अपनी जो सामाजिक, सांस्कृतिक और shetriyata जो है इसको प्राथमिकता दिलाने के लिए जो काम करते हैं उसको क्षेत्रीय आंदोलन कहते हैं। ये राज्य से विशेष अधिकार, संरक्षण और अनुदान प्राप्त करने के लिए किया गया प्रयास है। क्षेत्रीय आंदोलन क्या है? जो राज्य सरकार होती है उससे अपने लिए विशेष अधिकार, संरक्षण और अनुदान प्राप्त करने के लिए किया गया प्रयास है। ये एक खुद का शासन चाहने वाले या राज्य चाहने वाले आंदोलन है। क्षेत्रीय आंदोलन क्यों किया जाता है? क्षेत्रीय आंदोलन जो है अपनी खुद की पहचान के लिए, ठीक है, अपनी खुद की पहचान पाने के लिए जो है क्षेत्रीय आंदोलन किया जाता है। जो लोग क्षेत्रीय आंदोलन करते हैं वो क्यों करते हैं? वो अपने लिए जो है एक अलग राज्य चाहते हैं, ठीक है, ताकि वे अपना आर्थिक विकास कर सके। उस राज्य के जो संसाधन है उस संसाधन का यूज जो है वो लोग खुद अपने लिए, अपने विकास के लिए कर सके। यह नए राज्यों के निर्माण के लिए किया जाने वाला आंदोलन है। हमने काफ़ी टाइम से, मतलब जो हमारी पास्ट जो हिस्ट्री है उसमें भी हमने देखा होगा कि जो हमारी हिस्ट्री है उसमें भी बहुत सारे जो हमारे राज्य ऐसे हैं जिन्होंने अपने लिए जो है अलग राज्य की मांग की है और मांग करते हुए जो है आंदोलन किया है और लास्ट में क्या हुआ, उनकी मांगों को मान लिया गया और एक अलग राज्य जो है उनके लिए बना दिया गया।
क्षेत्रीय आंदोलन स्थानीय लोगों द्वारा अपनी पहचान और अपना विकास करने के लिए होता है। क्षेत्रीय आंदोलन क्यों होता है? ताकि इसके द्वारा जो स्थानीय लोग होते हैं वो अपनी पहचान बना सके और अपना विकास कर सके। इसका उद्देश्य स्वायत्तता प्राप्त करना हो सकता है। आंदोलन कर वे राज्य से अलग होना चाहते हैं ताकि अपने क्षेत्र का अधिक मात्रा में विकास कर सके। ठीक है, तो क्षेत्रीय आंदोलन करके लोग क्या चाहते हैं? ताकि उनको जो है अपनी स्वायत्तता मिल सके और अपने राज्य का जो है वे लोग विकास कर सके। भारत विभिन्न संस्कृति और सभ्यता वाला देश रहा है। अब हम ये देखेंगे कि जो भारत है वहाँ पर क्षेत्रीय आंदोलन क्यों हुआ है, क्या रीज़न थे, ठीक है, और कैसे कैसे हुए हैं। तो यहाँ तक मैंने आपको क्षेत्रीय आंदोलन के बारे में बताया है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। भारत विभिन्न संस्कृति और सभ्यता वाला देश रहा है, जिसके कारण इसके सामने अनेक समस्याएं आती रही है, जिनमें से क्षेत्रीय आंदोलन भी एक है। जो भारत है इसमें विभिन्न संस्कृति, जाति, धर्म के लोग रहते हैं और अलग-अलग राज्य में रहते हैं। जैसे कि हम सबको पता है कि भारत में उनतीस राज्य और जो सात केंद्र शासित प्रदेश है। ठीक है, सारे राज्यों में कैसे कैसे लोग रहते हैं, जैसे भी लोग रहते हैं, सबकी संस्कृति, रीति रिवाज, धर्म सब अलग है, जिसके चलते जो है भारत के सामने जो है काफ़ी समस्या आई हैं। उन समस्याओं में से एक क्षेत्रीय आंदोलन है। अनेक क्षेत्र या तो भारत से अलग होना चाहते हैं या स्वायत्तता की मांग करते हैं। जो भारत के अलग-अलग राज्य के जो अलग-अलग राज्य हैं वो या तो भारत से जो है अलग होना चाहते हैं और अपने लिए जो है स्वायत्तता की मांग करते हैं। भारत में shetriyata को उत्पन्न करने में भौगोलिक, मानव, पर्यावरण, ऐतिहासिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, राजनीतिक, इसके अलावा भाषा समस्या, आर्थिक भिन्नता तथा क्षेत्रीय अगुवाई को और सशक्त बनाने आदि विषयों को लेकर लोग आंदोलन करते हैं। ठीक है, ये ऐसे कुछ विषय हैं जिनको लेकर जो है जो लोग हैं वो आंदोलन करते हैं और अपने लिए जो है अलग राज्य की मांग करते हैं। यहाँ राष्ट्रीय अगुवाई की जगह स्थानीय अगुवाई पर काफी बल दिया जाता है। जो राज्य होते हैं वो क्या करते हैं, वो खुद जो है आगे आना चाहते हैं, वो राष्ट्रीय अगुवाई की जगह स्थानीय अगुवाई की जो है बात करते हैं। भारत के राज्यों तथा केंद्र में आर्थिक और राजनीतिक टकराव हमेशा से रहा है। जो भारत है यहाँ पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार में जो है आर्थिक और राजनीतिक टकराव जो है स्टार्टिंग से ही रहे हैं। भारत के राज्यों द्वारा केंद्रीय नेतृत्व को चुनौती दी जाती रही है। जो केंद्रीय नेतृत्व है इसको जो है राज्यों ने समय-समय पर जो है चुनौती दी है, वह केंद्रीय सत्ता की अवमानना की जाती है। क्षेत्रीय आंदोलन के कारकों में आर्थिक कारण को भी शामिल किया जा सकता है।
देश में अनेक ऐसे प्रांत हैं जिनका विकास नहीं हुआ, वे पिछड़े हैं। जो भारत है, भारत में ऐसे अनेक क्षेत्र हैं या प्रांत ऐसे हैं जिनका जो विकास है वो नहीं हो पाया है या भारत के अन्य राज्य की तुलना में जो है वे पीछे हैं, पिछड़े हैं। इसीलिए उन प्रांतों द्वारा अपने क्षेत्र में उद्योग धंधे खोलने की मांग की जाती है ताकि अपना विकास कर सके। जो राज्य है जो ये समझते हैं कि उनका विकास नहीं हुआ है, ठीक है, और अपना विकास करना चाहते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग अपने लिए जो है नए उद्योग धंधे खोलने की बात करते हैं, पर वे इस बात पर ध्यान नहीं देते हैं कि उनका कि वो जो उद्योग धंधा खोलने की बात कर रहे हैं वो उद्योग धंधा उस क्षेत्र के लिए उपयोगी है या नहीं। उनको बस अपना विकास देखना होता है और इसी वजह से जो है वो अपने लिए अलग राज्य की मांग करते हैं और आंदोलन करते हैं। यहाँ कुछ ऐसे कारकों की बात की जा रही है जिसके चलते क्षेत्रीय आंदोलन होते हैं। अब हम कुछ ऐसे कारक देखेंगे जिसके चलते जो है क्षेत्रीय आंदोलन होते हैं। भाषा के आधार पर वह अपना स्थानीय नेतृत्व को मजबूत करने व आर्थिक स्थिति मजबूत करने के लिए देश से अलग होना चाहते हैं। अब जो लोग हैं, अलग-अलग क्षेत्र के जो लोग हैं, वो भारत से अलग क्यों होना चाहते हैं, अपने लिए अलग राज्य की क्यों मांग करते हैं? जैसे हम सबको पता है कि सबसे पहला राज्य जो है भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश बना था। क्यों बना था वो? वो बना था भाषा के आधार पर। तो लोग क्या करते हैं, भाषा के आधार पर या फिर अपना स्थानीय नेतृत्व पाने के लिए या फिर स्थानीय नेतृत्व को और मजबूत करने के लिए या अपनी आर्थिक स्थिति को जो है मजबूत करने के लिए जो कोई राज्य या क्षेत्र है वो देश से अलग होना चाहते हैं। ठीक है, राष्ट्रीय नेतृत्व के स्थान पर स्थानीय नेतृत्व चाहते हैं और जो क्षेत्र के लोग हैं वो राष्ट्रीय नेतृत्व के स्थान पर जो है स्थानीय नेतृत्व चाहते हैं। केंद्र और राज्य अलग-अलग विषयों पर अलग-अलग विचार रखते हैं। जो केंद्र है, ठीक है, जो केंद्र सरकार है और जो राज्य सरकार है वो दोनों जो है अलग-अलग विषयों को लेकर अलग-अलग मत रखते हैं, जिसकी वजह से केंद्र और राज्य के बीच में क्या होता है, केंद्र और राज्य के बीच में जो है आर्थिक हितों को लेकर टकराव होता है। इसके अलावा केंद्रीय सत्ता को ना मानना भी एक राज्यता हेतु एक प्रतिमान है। इसके अलावा कई बार ये देखने को मिलता है कि जो राज्य सरकार है वो केंद्र सरकार के किन्हीं विचारों को या फिर किन्हीं बातों को जो है नहीं मानती, उनकी बातों का पालन नहीं करती है, उनकी अवमानना करती है। क्षेत्रीय समुदाय अलग राज्य की मांग इसलिए करता है ताकि वह अपनी सांस्कृतिक, राजनीतिक और क्षेत्र का आर्थिक कल्याण स्वयं कर सके। कोई भी जो राज्य है वो देश से अलग होने की मांग क्यों करता है? वो इसीलिए करता है ताकि जो राज्य है वो अपनी सांस्कृतिक, राजनीतिक और जो अपना क्षेत्र है उस क्षेत्र का जो आर्थिक कल्याण है वो खुद कर सके। राज्य संबंधी मांग इसलिए हो रही है, मतलब अलग राज्य बनाने की मांग इसलिए होती है ताकि सांस्कृतिक और प्रशासनिक इसलिए होती है क्योंकि जो राज्य है और जो केंद्र सरकार है इनमें सांस्कृतिक और प्रशासन में जो है क्या पाई जाती है, भिन्नता पाई जाती है। जो प्रशासक होते हैं वो जनता के विचारों को समझ नहीं पाते हैं, ठीक है, जिससे जो है सांस्कृतिक दुराव हो जाता है, ठीक है। तो अभी तो हमने देखा कि जो आंदोलन है, क्षेत्रीय आंदोलन है, वो क्या होता है, हमने क्षेत्रीय आंदोलन के अर्थ को जाना। इसके अलावा जो भारत है, ठीक है, भारत में जो क्षेत्रीय आंदोलन है वो क्यों हुए, कैसे हुए, किस आधार पर होते हैं, उसके बारे में हमने बात किया। इसके अलावा क्षेत्रीय आंदोलन के बारे में अब हम ये देखेंगे जो इकबाल नारायण है उन्होंने क्या कहा, ठीक है। तो जो इकबाल नारायण जी है इन्होंने जो क्षेत्रीय आंदोलन या जो क्षेत्रवाद है इसके तीन प्रकार बताए हैं। तीन प्रकार कौन-कौन से हैं इसको अब हम विस्तार से पढ़ेंगे। अधिराज्य क्षेत्रवाद। अब ये अधिराज्य क्षेत्रवाद क्या होता है, ये आम हितों से संबंधित होता है, जो सामान्य जो मुद्दे होते हैं ये उसी से रिलेटेड होता है। और अधिराज्य जो क्षेत्रवाद है ये मुद्दों पर आधारित होता है, ठीक है, जो नॉर्मली मुद्दे होते हैं उन पर आधारित होता है। दूसरा है अंतरराज्यीय क्षेत्रवाद। ये राज्य सीमाओं से संपर्क करने वाले या अन्य राज्य की सीमाओं से उत्पन्न होने वाले खतरे, जो सीमाओं से संबंधित जो खतरे होते हैं या नदी जल बंटवारे को लेकर जो आंदोलन शुरू होते हैं या उत्पन्न होने की संभावना होती है, अंतर्राज्यीय क्षेत्रवाद जो है उसी से संबंधित है। अब हम तीसरे की बात करेंगे। हमारा तीसरा है अंतर्राज्यीय क्षेत्रवाद। ये पहचान बनाने के उद्देश्य से कार्य करता है। जो अंतर्राज्यीय क्षेत्रवाद है वो पहचान बनाने की, उस राज्य की पहचान बनाने के लिए, बनाने के उद्देश्य से जो है किया जाता है। इसके अलावा जो अन्य मुद्दे होते हैं उनकी अगुवाई अंतर्राज्यीय क्षेत्रवाद करता है। अब हम देखेंगे कि जो क्षेत्र, जो क्षेत्रीय आंदोलन है इस पर राज्य की क्या प्रतिक्रिया है। क्षेत्रीय आंदोलन के प्रति राज्य की प्रतिक्रिया जो है कभी एक समान नहीं रही। क्षेत्रीय आंदोलन को लेकर राज्य के कुछ प्रतिमान हैं, ठीक है, तो जो प्रतिमान है इसके बारे में अब हम पढ़ेंगे। अलगाववाद को मान्यता नहीं दी जाएगी। जो राज्य है उसका कहना है कि जो अलगाववाद है, जो लोग जो है भारत से खुद को अलग करने की बात करते हैं, उस चीज़ को मान्यता नहीं दी जाएगी। इस प्रकार की मांग को उठने से पहले ही अगर कोई भारत से अलग होने की मांग करता है तो ऐसी मांगों को उठने से पहले ही समाप्त कर दिया जाना चाहिए।
केंद्रीय सरकार धार्मिक आधार पर किसी क्षेत्रीय मांग को नहीं मान सकती। जो केंद्र सरकार है, अगर कोई राज्य या फिर कोई क्षेत्र धार्मिक आधार पर अपने लिए नए राज्यों की मांग करता है तो केंद्र सरकार ऐसे मांगों को स्वीकार नहीं कर सकती, बल्कि इस प्रकार की मांग को सिरे से ही खारिज कर देगी। भाषा पर आधारित राज्य निर्माण तभी होगा जब वह सामाजिक और आर्थिक रूप से जरूरी हो। ठीक है, तो भाषा पर आधारित जो राज्य है इसका निर्माण तभी हो पाएगा जब सरकार को ये लगे कि सामाजिक और आर्थिक रूप से ऐसा करना ज़रूरी हो या फिर ये देश के विकास के लिए सही हो, तो ही अलग राज्य बनेगा, अदरवाइज वो मांग स्वीकार नहीं की जाएगी। इस संबंध में, ठीक है, इस संबंध में राज्य पुनर्गठन आयोग ने कुछ सुझाव दिए हैं। अब राज्य पुनर्गठन जो आयोग है इस इन्होंने क्या सुझाव दिया है इसके बारे में हम देखेंगे। यह भारत की सुरक्षा की दृष्टि से आवश्यक हो तथा इससे एकता को बल मिले। अगर अलग राज्य के लिए अगर किसी भी क्षेत्र के लोगों ने जो है अलग राज्य के लिए अगर मांग की है और ये मांग भारत की सुरक्षा की दृष्टि से अगर ज़रूरी हो, अगर भारत की सुरक्षा की दृष्टि से कोई एक अलग अन्य राज्य बनाने की मांग की जाए या फिर ज़रूरी लगे केंद्र सरकार को, या फिर इस मांग से अगर देश की एकता को बल मिलता है तो ही जो राज्य, जो केंद्र सरकार है वो इस मांग को स्वीकार करेगी, अदरवाइज इस मांग को स्वीकार नहीं किया जाएगा। भाषा और सांस्कृतिक का हो, अगर बात जो है भाषा और संस्कृति की आती हो, ठीक है, तो फिर जो है सरकार इस चीज़ को स्वीकार कर सकती है ताकि लोग आपस में मिलजुल कर रहे और राज्य और देश का जो है विकास हो सके। अगर भाषा और संस्कृति के आधार पर राज्य अलग राज्य बनाने की मांग की जाती है और सरकार को लगता है कि इससे जो है लोग आपस में मिलजुल कर रहेंगे और देश का और उस स्टेट का विकास होगा, तो सरकार ऐसी मांगों को जो है स्वीकार कर सकती है। ये तभी स्वीकार किया जाना चाहिए अलग राज्य की मांग या क्षेत्रीय आंदोलन की जो मांगे होती है उनको तभी स्वीकार किया जाना चाहिए जब ये आर्थिक और प्रशासनिक रूप से केंद्र सरकार को ज़रूरी लगे, अदरवाइज नहीं। देश स्तर पर जो योजना और परियोजनाएं हैं उनको ठीक तरीके से लागू करने के लिए इन सुझावों के तहत ही राज्य की मांग को केंद्र सरकार स्वीकार कर सकता है। ठीक है, देश स्तर पर जितने भी सरकार की योजना या परियोजनाएं हैं उनको अच्छी तरीके से लागू करने के लिए जो ये तीन सुझाव दिए गए हैं शुरू में, इन सुझावों के तहत ही, इन सुझावों के अंतर्गत रहकर ही जो है केंद्र सरकार राज्य सरकार की इन मांगों को पूरा कर सकता है।
राज्य पुनर्गठन आयोग के विचारों से राज्य के पास पर्याप्त, जो राज्य पुनर्गठन आयोग है इसका कहना है, इस आयोग का कहना है कि अगर किसी राज्य के पास पर्याप्त मात्रा में वित्त वित्त है या फिर किसी क्षेत्र के लोग जो है अपने लिए अलग राज्य की मांग कर रहे हैं और उनके पास पर्याप्त मात्रा में वित्त नहीं है, उनके पास ऐसी कोई फैसिलिटी ही नहीं है जिससे जो है वो उस राज्य को चला सके, तो फिर क्या फ़ायदा है जो है ऐसे राज्य के लिए मांग करके या फिर ऐसे राज्य बना के। तो जो राज्य पुनर्गठन आयोग है इनका कहना है कि राज्य के पास पर्याप्त मात्रा में वित्त होना चाहिए ताकि वह अपना आर्थिक विकास कर सके। आयोग ने प्रशासनिक और अर्थव्यवस्था के रूप को ही सही ठहराया है। जो राज्य पुनर्गठन आयोग है इनका कहना है कि प्रशासनिक और जो अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था और प्रशासनिक रूप से जो राज्य बनाया जाता है वही चीज़ सही है। भाषा और सांस्कृतिक आधार पर जो गठन जो गठन किया जाता है या राज्य बनाए जाते हैं उस चीज़ को जो है इन्होंने एक तरीके से नकारने वाली बात की है, इस चीज़ को जो है इन्होंने नहीं माना। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा आज का टॉपिक, हमारा क्षेत्रीय आंदोलन यहीं पर समाप्त होता है। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको वहां पर रिप्लाई कर दूंगी। ये वीडियो देखने के बाद आप अगर बुक को एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे तो चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। और आपने मेरी वीडियो यहाँ तक देखी, इस चीज़ के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।